आज हम लोग बात करेंगे भारत और दक्षिण अफ्रीका की जो तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज़ की शुरुआत होने को थी आ, कल रविवार दस दिसंबर को। तो दोनों टीमों के बीच पहला मुकाबला जो डरबन के किंग्स मीड स्टेडियम में रद्द हो गया है। रद्द क्यों हुआ है? बारिश के कारण मैच में टॉस भी नहीं हुआ। दोनों टीमों के बीच दूसरा मुकाबला गके बेहरा में बारह दिसंबर को खेला जाएगा। अगला जो मुकाबला होने को है, तीन में से दूसरा मुकाबला जो होने को है वो गके बेरा में बारह दिसंबर को खेला जाएगा। पहला जो टी ट्वेंटी था वो बारिश के कारण रद्द हो गया है, उसमें टॉस भी नहीं हो सका। डरबन में लगातार बारिश के कारण भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच पहले टी ट्वेंटी मैच को रद्द घोषित कर दिया गया है। लगातार बारिश के कारण टॉस भी नहीं हो सका। मैच के लिए सभी टिकट बिक चुके थे, दर्शकों को निराशा हाथ लगी और उन्हें मायूस होकर वापस लौटना पड़ेगा। दोनों टीमों के बीच अब दूसरा मुकाबला 12 दिसंबर को गकेबेरा में खेला जाएगा। तीसरा और आखिरी मैच 14 दिसंबर को जॉनसनबर्ग में होगा। जो तीसरा टी ट्वेंटी है वो 14 दिसंबर को जोहान्सबर्ग में होगा। बहुत सी कोशिशें की गई, यहाँ पे अंपायर भी मैच फ़ील्ड में पहुँचे, वहाँ देखा अंपायरों ने कि अभी पिच सही हुई है कि नहीं हुई है और बारिश थमने का नाम लेगी कि नहीं लेगी, तो एम्पायर छाता लेकर पिच को देख रहे थे। बारिश लगातार होती रही। ऐसे में माना जा रहा है कि एम्पायर कुछ कड़े फैसले ले सकते हैं। यहाँ पर आगे भविष्य में भी देख सकते हैं, जैसे अगर बारिश जॉनसनबर्ग या के बेहरा में भी होती है तो कुछ कड़े फैसले लिए जा सकते हैं एम्पायर के द्वारा। दुर्भाग्य से डरबन में बारिश होती रही और अंत तक निराशा ही हाथ लगी। पहले सोचा गया कि ओवर काट के ओवर कट किया जाएगा अगर बारिश रुक जाती है तो, लेकिन बारिश ने रुकने का नाम ही नहीं लिया। अगर यहाँ पे बात करें, यहाँ पर भारत टी ट्वेंटी सीरीज़ के लिए सत्रह खिलाड़ियों को लेकर आया है। उनमें से केवल तीन श्रेयस अय्यर, मुकेश कुमार और ईशान किशन जो हैं पचास ओवर प्रारूप का भी हिस्सा होंगे। जो फिफ्टी फिफ्टी होने वाले हैं, वनडे मैच होने वाले हैं, उनका ये तीन लोग हिस्सा भी होंगे। लेकिन टीम के सामने कई मुश्किल मुद्दे होंगे, जिसमें सलामी बल्लेबाज और तीसरे नंबर के बल्लेबाज को पिछले टी ट्वेंटी विश्व कप में भारत के लिए अभिशाप रही रक्षात्मक होने की प्रवृत्ति को बदलना होगा, ये भी देखना होगा। कप्तान सूर्यकुमार यादव की अगुवाई में टीम ने वनडे विश्व कप के बाद ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अपने घर में टी ट्वेंटी सीरीज चार एक से जीती थी। अब युवा टीम लगातार दूसरी टी ट्वेंटी सीरीज जीतने के लिए इरादे से उतरेगी। चोटिल कप्तान हार्दिक पांड्या आईपीएल शुरू होने तक बाहर ही रहेंगे। मुख्य तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह जो हैं वो ब्रेक पर हैं। इसके अलावा जून में होने वाली टी ट्वेंटी विश्व कप से पहले विराट कोहली और रोहित शर्मा के टी ट्वेंटी भविष्य को लेकर स्पष्टता नहीं है, तो कोई भी दक्षिण अफ्रीका में टीम की सफलता या विफलता के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं कह पाएगा। यहाँ पर कोहली और रोहित शर्मा जो विश्व कप होने वाला है, टी ट्वेंटी विश्व कप जून में होने वाला है, उसको लेकर स्पष्ट नहीं हो रहा है कि कोहली और रोहित शर्मा टी ट्वेंटी में खेलेंगे या नहीं खेलेंगे।